हमारा भाग्य क्या है? एक तो कर्म है जो सब नियत कर रहा है, यानी मेरा कर्म, अगर मैं रोटी बनाऊंगा तभी तो खाऊंगा भाई, कर्म करूंगा तभी तो। लेकिन रोटी बनाने के लिए मुझे जंगल में पत्थर घिसना पड़ेगा या गैस मिलेगा, ये ये कैसे भाग्य से तय होगा? यानी कोई सुविधाजनक घर मिलेगा, एक ही प्रक्रिया एक ही जैसा है, पर कोई बहुत अभाव में है, कोई बहुत समृद्धि में है, कोई श्वान में है, कोई मूषक में है, कोई शेर में है, कोई बंदर में, क्यों है? तो योग वशिष्ठ में महर्षि वशिष्ठ कहते हैं कि एक पक्षी है जिसके दो डैने हैं, एक डैना उसका कर्म है, दूसरा डैना भाग्य है। ये भाग्य क्या है? इसके पिछले जन्म का कर्म फल है। तो डैना इस जन्म में भी आप पे असर डाल रहा है, पिछले जन्म का कर्म फल है। अब जो कर्म करोगे वो भी असर डालेगा, यहां भी और आगे भी, तो आगे तक जाएगा आपका। को लोग कहते हैं यार इतना भ्रष्टाचारी है, इसके बाद इतना है, हमारे पास कुछ नहीं, कहते हो ना आप। वो पिछला कर्म उसके अच्छे हो गए होंगे जिसके कारण वो ये, लेकिन यहां वो बिगाड़ रहा है आगे की यात्रा के लिए। तो ये भाग्य कैसे बनता है? आप किस नक्षत्र में आओगे, किस घर में आओगे, प्रक्रिया एक ही है संतान संतानोत्पत्ति की, किस माँ बाप के, क्योंकि वो आपके पिछले प्रारब्ध, पिछले कर्म ही इस जन्म में भाग्य बनकर आ गए। ये महर्षि, ये तो वशिष्ठ मुनि ने कहा है, मैं थोड़ी कह रहा हूं।